अब हम जान चुके हैं मिसिंफर्मेशन डिसिंफर्मेशन एक्चिली में है क्या और उसके क्या खतरनाल असलात हो सकते हैं पर हमें अब इनसे लड़ना भी है ना तो आज मैं शेर करूँगा आपसे फाइब टिप्स जो आपको इसमें लड़ने में हेल्प करेगी और हम डिसिंफर्मेशन को किस तरीके से फाइट कर सकते हैं तो चलिए आप हमेशा रिलाइबल सोर्सिस से इंफर्मेशन हासिल करें जैसे के डवल्यो एच्छो गॉवर्मेंट की वेबसाइट और नेशनल मीडिया के शोशल मीडिया पेजिस अगर आपको पता है कोई बंदा जाने यान जाने इस इंफर्मेशन या मिस इंफर्मेशन को फिला रहा हैं आप उन्हें गाइट करें और उनके लिए रिसोर्स बनें उन्हें समझाएं कि ये किस तरीके से गलत है ताकि वो भी इन चीज़ों से बच सकते कोई भी इन फर्मेशन आप उनलाइन पढ़ते हैं वो आपको किस तरीके से फिल कराती हैं लाइक हम कोई भी हेड्लाइन पढ़के उस पर रियक कर देते हैं वो शेर कर देते हैं इस तरीके से ना करें आप उसको कम्प्लीट पढ़ें उस आर्टिकल में जाएं उसको रीड करें और उसकी कम्प्लीट स्टोरी पढ़ें अगर कोई भी डिस इंफर्मेशन या मिस इंफर्मेशन फिला रहा है और आप उसे देख रहे हैं तूस प्रोफाल को रिपोर्ट करें ठाके वो दूसरे लोगों तक मिस इंफर्मेशन या डिस इंफर्मेशन ना पहुच पाए हर फर्द का राइट है कि उसे right information या correct information मिले पर उसके साथ साथ हमारी कुछ जिमेधारिया भी है कि हम miss या disinformation फěलाए ना और दूसरों को भी इन छीज़ों से बचाएं ताकि कि हम disinformation free पाकिस्तान बना सके इस COVID के word झाल